नमस्कार, आप देख रहे हैं एक बार फिर से next9sports और स्वागत है आप सभी का हमारे आज के खास प्रोग्राम में। वर्ल्ड कप से जुड़ा ये शो है जिसमें हम करने वाले हैं बात वर्ल्ड कप को लेकर, क्योंकि फाइनली आ गया है वो वक्त जिसे लेकर बेसब्री से क्रिकेट की दुनिया से जुड़े रहने वाले क्रिकेटर्स को रहता है इंतजार हमेशा ही, क्योंकि सालों बाद ये मौका होता है खुद के काबिलियत को साबित करने का और क्रिकेट के इतिहास में अपना नाम दर्ज कराने का। वर्ल्ड कप को लेकर हमेशा ही तमाम नाम सामने आए, लेकिन कपिल देव, एम एस धोनी का नाम ऐसा नाम है जो वर्ल्ड कप को लेकर रिकॉर्ड बना रहा है। इसके अलावा वर्ल्ड कप विनर के तौर पर और भी कई नाम हैं जिनका वर्ल्ड कप के टीम में बड़ा योगदान भारतीय क्रिकेट के लिए रहा है। वर्ल्ड कप की जीत में, जिसमें एक नाम पिछले वर्ल्ड कप साल 2014 में रहा था युवराज सिंह का। ऐसे में उस युवराज सिंह का संन्यास लेने की तरफ विचार करना सच में उनके करोड़ों चाहने वालों के लिए एक बड़ा झटका से कम नहीं। लेकिन इस फैसले पर क्या है राय कप्तान विराट कोहली का, हम करेंगे इसी पर आज बात। जी हाँ, मैं तृप्ति आज आपको बता दूं, हमारे इस शो में विराट कोहली के लेटेस्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेकर पूरी खबरें लेकर आई हूं आपके बीच। दरअसल हाल ही में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ जिसमें विराट कोहली ने विश्व कप को लेकर अपनी टीम पर बात की, साथ में उन्होंने निराशा भी जताई। निराशाजनक उनकी बातें ये थी कि जो हो रहा है उसे एक्सेप्ट करना चाहिए। इस बात को उन्होंने मजबूत दिल कर कहते हुए कहा। जिस युवराज सिंह के साथ विराट का लगाव काफी गहरा था, उस युवराज सिंह के team india में शामिल ना होने पर निराश विराट भी नजर आए। जिस विराट पर तमाम इल्जाम लगे कि कहीं ना कहीं विराट भी इसमें है जिम्मेदार कि आखिर क्यों नहीं खेल रहे हैं विश्व कप युवराज सिंह। लेकिन युवराज सिंह का अब मानना है कि एक बड़े प्रदर्शन के साथ ऑस्ट्रेलियन टीम के बीच इंटरनेशनल टी ट्वेंटी को लेकर जब बात हुई तो उसे खेलने के लिए वह तैयार हुए। विदेशी पिचेस पर विदेशी मैच को लेकर उन्होंने अपना मन बनाया, जो कि बीसीसीएल के माध्यम से खेलेंगे, ये भी उनका मन था। लेकिन बीसीसीआई का इस पर फैसला आए। इससे पहले युवराज सिंह के तरफ से एक और बयान आया कि इस साल उनके क्रिकेट के सफर का आखिरी साल होगा, क्योंकि वो संन्यास का मन बना रहे हैं।
ऐसे में संन्यास को लेकर विराट का ऐलान है। युवराज के संन्यास को लेकर इशारे इशारे में विराट कोहली ने कहा है कि ये तो एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और तो और उन्होंने कारण बताया आखिर क्यों युवराज विश्व कप में नहीं है। विराट कोहली ने बताया कि वर्ल्ड कप के लिए उनकी टीम पूरी तरह से फॉर्म में है। अगर देखा जाए पिछले मैचेस की, पिछले परफॉर्मेंस की, तो अब तक आईपीएल की परफॉर्मेंस से इस बात का गवाह सबको मिल गया कि आखिर क्यों इंडियन क्रिकेटर्स में खासकर बल्लेबाजों से ज्यादा बॉलर्स की जो प्रदर्शन थे वो बोल रहे थे। जी हाँ, अपने बॉलर्स पर काफी ज्यादा है भरोसा इस वक्त विराट कोहली का, जिनका कहना है, जिनका ऐलान है कि वर्ल्ड कप के लिए उनकी पूरी की पूरी टीम संतुलित है और पूरी की पूरी टीम अच्छे फॉर्म में है। इस बार विश्व कप का लक्ष्य विराट कोहली प्राप्त करके रहेंगे। शिखर धवन, एम एस धोनी, रोहित शर्मा जो वाइस कैप्टन है इंडियन क्रिकेट टीम के, इनके अलावा केएल राहुल, मोहम्मद शमी, केदार जाधव, विजय शंकर जैसे नाम। साथ में नाम है इसमें युजवेंद्र चहल का। हम आपको बताना चाहेंगे इसे लेकर और भी कई नाम हैं, कई और खबरें आई हैं इसे लेकर, तमाम बातें हैं सामने आई हुई। युवराज सिंह को लेकर अगर बात की जाए तो इन सब के बीच युवराज सिंह नहीं है, लेकिन इस टीम के जो इतने नाम सामने आए हैं इसमें कुछ और नाम ऐसे हैं जिनके होने की उम्मीद नहीं थी, लेकिन फिर भी टीम में उनका नाम जुड़ा हुआ है। ऐसे में बात जब हुई शिखर धवन के अलावा, केएल राहुल के अलावा, विजय शंकर के अलावा रविंद्र जडेजा की, तो कई सवाल उठे, लेकिन उनके पक्ष में भी विराट कोहली ने अपनी बातें रखी हैं। विराट कोहली का मानना है कि टीम पूरी तरह से तैयार है और पोजीशन हर किसी के लिए बेहतर तय किए गए हैं। अब 23 तारीख का है इंतजार, 23 तारीख को जो फाइनल अनाउंसमेंट होने वाला है टीम को लेकर, उस पर क्या होगा टीम को लेकर बीसीसीआई का फैसला। हम आपको इसी के साथ बताना चाहेंगे कि विराट कोहली अपनी पूरी टीम को लेकर इंग्लैंड रवानगी के लिए सुबह सुबह निकलेंगे, जिसके बाद टीम फॉर्म में नजर आएगी। 30 मई की तारीख को वर्ल्ड कप शुरू होने वाला है, जिसमें पूरा का पूरा फॉर्म दिखेगा। वर्ल्ड कप को लेकर क्रिकेट खिलाड़ियों के बीच जो महामुकाबला देखने को मिलेगा। पहले मैच की बात की जाए तो साउथ अफ्रीका के साथ पहला मैच होने वाला है इंडियन क्रिकेटर्स के साथ। देखना होगा कितना दिलचस्प इस बार विश्व कप होगा। फिलहाल आपसे लेते हैं इजाजत, देखते रहे next9sports और हर खबर के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।